So hello friends and welcome to the new video. So friends, कभी कभी मार्केट ऐसा मूवमेंट करता है कि मूवमेंट तो बहुत बढ़िया होती है बट हम लोग को ट्रेड नहीं मिलते हैं। जैसे अगर आप आज जाके देखेंगे तो nifty 50 में लगभग 300 पॉइंट की बहुत बढ़िया रैली देखने को मिली, बट मार्केट गैप अप हुआ, more of a maximum time sideways movement देखने को मिली। अब इस दिन अगर आप Trading करते हैं इन दिनों में तो आपको लगता है कि यार मार्केट तो रैली कर रहा है बट मुझे तो लॉस हो रहा है। तो देखिए, प्रॉब्लम आपके माइंडसेट में है। कभी भी मार्केट अगर बहुत ज़्यादा गैप अप होता है तो चांसेस होती है कि मार्केट साइडवेज मूवमेंट करेगा। तो बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि सर मार्केट आज इतनी बढ़िया रैली की, आपने ट्रेड नहीं लिया या फिर आपने ट्रेड कम क्वांटिटी में लिया। तो देखिए, ट्रेड आपको हमेशा करना चाहिए अपनी स्ट्रैटेजी के हिसाब से, अपने क्या बोलते हैं सिस्टम के हिसाब से। तो फ्रेंड्स, ये हम लोग को एक इंपॉर्टेंट लर्निंग सीखने को मिलती है आज के मार्केट से। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग definitely Nifty and bank Nifty का एनालिसिस करने वाले हैं फॉर 21 september वेडनेसडे। कहाँ पे आपको कॉल एंड पुट की पोजीशंस बनानी चाहिए, डेफिनेटली आपको आज की वीडियो में क्लियर होने वाला है। सो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप हमारे free Telegram Channel से नहीं जुड़े हैं तो, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप फ्री में Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। और देखिए, मतलब कल भी मैंने दो ऑप्शंस के ट्रेड दिए, दोनों में बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ। और मैंने आज भी तीन ट्रेड दिए, एक स्टॉक का दिया बजाज ऑटो का, दोनों टारगेट बहुत बढ़िया तरीके से अचीव हुए। और साथ में अगर आप देखेंगे तो मैंने 41,700 की पुट दी थी 367 पे। अगर आप देखेंगे तो उसने हाई बनाया 400 के पास, तो हम लोग का उसमें भी बढ़िया टारगेट अचीव हुआ। उसके अलावा मैंने एक ट्रेड और पुट की दी थी, थोड़ा सा ऊपर मुझे जाना पड़ेगा। अगर आप देखेंगे तो यहाँ मैंने पुट दी थी 41,500 की 322 पे, और अगर आप देखेंगे तो उसने भी लगभग हाई बनाया तीन सौ उनचास का। तो हम लोगों ने टोटल आज बहुत बढ़िया प्रॉफिट्स कैप्चर किए हैं, तो फ्री है, आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं कि आज मार्केट में मूवमेंट कैसी हुई। तो देखिए, मैंने बोला ना, स्ट्रेट लगभग 300 पॉइंट की रैली देखने को मिली, बट अगर आप मूवमेंट देखेंगे तो मार्केट गैप अप हुआ और बहुत ज़्यादा साइडवेज मूवमेंट किया है। तो आप इसको बोल सकते हैं कि ऑप्शंस बाइंग अगर आप करते हैं और अगर आप एग्जैक्ट लेवल पे ट्रेड नहीं लेंगे तो आप फंस सकते थे। ठीक है, हम लोगों ने एक स्ट्रैटेजी डाल रखी है कि कैसे आपको इंडेक्स को, both Nifty and bank Nifty को gap up and gap down में ट्रेड करना चाहिए। उस स्ट्रैटेजी के हिसाब से अगर आपने लिया होता तो आपकी एंट्री यहाँ पे बनती, या आपका छोटा सा स्टॉप लॉस होता और डेफिनेटली आपको बहुत सुंदर रैली देखने को मिली है। और अगर आप देखेंगे तो सेकेंड हाफ में क्या हुआ, सेल ऑफ देखने को मिला है। तो मार्केट ने दोनों चांस, स्पेशली आपको सेकेंड हाफ में एक बढ़िया पुट ऑप्शन वाला ट्रेड दिया था और यहीं पे मैंने ट्रेड दिया था, डेफिनेटली वो पुट और ऊपर गई होगी। और ठीक है, हमेशा ये होना चाहिए कि भैया कुछ भी पैसा बने पहले मार्केट से पैसा निकालूं, फिर उस प्रॉफिट पे प्रॉफिट बनाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अप साइड में दो लेवल बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाले हैं निफ्टी अगर आप ट्रेड करते हैं तो 17,900 एंड 18,000। तो देखिए दोस्तों, जब तक निफ्टी आपका 18,000 के ऊपर डेली टाइम फ्रेम में क्लोजिंग नहीं दिखाता है तब तक अप साइड का एक बढ़िया ग्रीन वाला मोमेंटम आप नहीं मान के चल सकते हैं। इंट्राडे का मूवमेंट क्या होगा हम लोग कल के लिए डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही निफ्टी आपका 17,800 के लेवल को क्रॉस करता है, देखिए 10 पॉइंट का बफर हमेशा रखिए, कभी-कभी स्टॉप लॉस हंटिंग हो जाती है, वो नीचे लाते हैं फिर तुरंत ऊपर लेके चले जाते हैं। तो 17,790 का अगर लेवल ट्रिगर होता है तुरंत आप पुट की पोजीशंस बनाइएगा, किस पुट को लेना है, किस कॉल को लेना है। लाइव मार्केट में आपको Telegram पे अपडेट करता रहता हूँ, तो वो बेनिफिट आपको वहाँ से मिल जाएगा। 17,740 पहला टारगेट एंड 17,690 का सेकंड टारगेट आप रखने वाले हैं। स्टॉप लॉस हमेशा लगा के Trading करनी है। स्टॉप लॉस आपका रहेगा एक छोटा सा स्विंग हाई अराउंड 17,830 के पास। अब देखिए दोस्तों, कहीं से भी मैं ना कल के लिए कॉल की पोजीशंस की बात करूंगा ही नहीं। मार्केट में हम लोग केवल पुट साइड की बात करेंगे। डेफिनेटली अगर स्ट्रैटेजी के हिसाब से कॉल का ट्रेड बनेगा मैं आपको Telegram पे अपडेट कर दूंगा। स्ट्रैटेजी आप खुद देख के भी ट्रेड कर सकते हैं। बहुत लोग उसको ट्रेड करके मुझे प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट या फिर लेवल बताते रहते हैं कि सर मेरा इतना प्रॉफिट हुआ। सो वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और मैं तो Telegram पे अपडेट करूँगा ही। अगर मार्केट आपका यहाँ से रिवर्सल दिखाता है अपसाइड के लिए और अगर आपका 17,900, 17,920, 930, 940 कहीं पे भी जाके पॉज तो लेना ही है उसको, because बहुत सारे रेजिस्टेंस यहाँ पे हैं। देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस है, फिर ऊपर थोड़ा सा और रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है अराउंड 17,970 और 18,000 का लेवल भी एक साइकोलॉजिकल लेवल रेजिस्टेंस का काम करता है। तो इधर पे जहाँ पे भी आपको अगर रिवर्सल कैंडल देखने को मिलती है, bearish reversal candles, shooting star, gravestone doji, bearish engulfing, long leg doji, तो यहाँ पे भी आप केवल एंड केवल पुट की पोजीशंस बनाने वाले हैं। वो लेवल कहाँ पे हो सकता है, 17,920 हो सकता है, 930 हो सकता है, 940 हो सकता है। दो टारगेट्स आप रखने वाले हैं। पहला टारगेट आपका रहेगा 17,850 के पास और सेकंड टारगेट आप रखेंगे आज के लो के पास अराउंड 17,800 के साइकोलॉजिकल लेवल के पास। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे, मान लीजिए आपकी एंट्री बनती है 17,930 के पास, सो आपका स्टॉप लॉस होगा 17,970, केवल 40 से 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस होने वाला है। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे गोल्ड Telegram ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, जो कि मैंने फ्री करके रखा है, बस आपको एक छोटा सा काम करना है और आपने करना क्या है कि आपको बस हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, किसी भी ब्रोकर में, Zerodha, Upstox, Alice, Angel, demat account open कराइए, मैक्सिमम में फ्री ही है, वहाँ पे भी कोई चार्ज नहीं लगता है। और आपको हमारे गोल्ड Telegram ग्रुप की लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगी। यहाँ पे मैं बहुत सारे चार्ट्स, बहुत सारे लेवल्स, बहुत सारे क्या बोलते हैं मटेरियल्स और रेगुलर बेसिस पे डेफिनेटली मैं यहाँ पे वेबिनार्स भी लेने वाला हूँ। सभी चीज़ें एब्सोल्युटली फ्री है और इससे आप Trading में बहुत बढ़िया एज बिल्ड कर सकते हैं। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कराइए और आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करेंगे बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में डेफिनेटली मैंने दो ट्रेड दिए, दोनों में बहुत बहुत सुंदर टारगेट्स देखने को मिला। ऊपर से हम लोग की जो स्कैल्पिंग स्ट्रैटेजी है, जो मैंने gap up and gap down trade करने को बताया है, अगर आपने वहाँ पे भी ट्रेड लिया होता, एक छोटा सा आपका स्टॉप लॉस होता, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको लगभग, मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, लगभग 200 पॉइंट की, एक 200 से थोड़ा सा ऊपर ही पॉइंट की बढ़िया रैली देखने को मिली है। सो ऐसे अगर आप सिस्टम के साथ Trading करते हैं तो डेफिनेटली आपको बढ़िया रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद सेकंड हाफ में क्या हुआ, मार्केट रेजिस्टेंस लिया अराउंड 41,700 के साइकोलॉजिकल लेवल पे। पीछे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे more of a previous trading sessions का हाई भी था और वहीं से एक बढ़िया रिवर्सल देखने को मिला है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कल आप इसमें और बड़े प्रॉफिट्स कैप्चर कर सकते हैं, स्पेशली अगर इस सपोर्ट रेंज का ब्रेकडाउन होता है अराउंड 41,400 के नीचे। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आपका बैंक निफ्टी सपोर्ट लेवल का ब्रेक करता है अराउंड 41,400 के नीचे जैसे ही जाएगा, दो चार टिक बनाए आप तुरंत पुट की पोजीशन बनाना। 41,200 का, बिकॉज ये आज का लो है, यहाँ पे मार्केट टच करेगा ही करेगा, बिकॉज ये आ, क्या बोलते हैं बेसिक प्राइस सेक्शन होते हैं जो फॉलो होते ही हैं। सो 41,400 का पहला टारगेट एंड 41,020 का सेकेंड टारगेट। एग्जैक्ट टारगेट पे हमेशा प्रॉफिट बुक करना है। इसके पीछे कुछ लेवल्स होते हैं, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मार्केट बहुत बार रिटेस्ट किया है और पता चला आपको तो यहाँ पे लगभग मुझे लगता है तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट की रैली मिल रही है, उसके बाद भी आप बड़े प्रॉफिट्स के लिए बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं आपका वो लालच है, ठीक है। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे? स्टॉप लॉस आप रखेंगे 41,500 का एक swing high. Same to same scenario आपका बैंक निफ्टी में भी बनता है। अगर मार्केट ऊपर जाएगा, आपने कहीं पे भी कॉल की पोजीशंस नहीं बनानी है, वो स्ट्रैटेजी बनेगी डेफिनेटली मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अगर आपका बैंक निफ्टी 41,700, 41,720 के पास जाके कोई भी बियरिश मोमेंटम कैंडल बनाता है, सारा game candle six pattern, strategies, price action और सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का ही है, है ना। तो आप तुरंत पुट की पोजीशंस वहाँ से भी बना सकते हैं। पहला टारगेट आप क्या रखेंगे? पहला टारगेट आप रखेंगे 41,550 के पास और सेकंड टारगेट आप रखेंगे सपोर्ट के पास अराउंड 41,430 के पास। स्टॉप लॉस आप क्या रखेंगे? जहाँ पे भी आप एंट्री लेते हैं, for example your entry was 41,700, तो 80 पॉइंट्स ऊपर 41,780 आपका स्विंग हाई एक स्टॉप लॉस होने वाला है। और फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो में हम लोग का एम रहेगा एटलीस्ट वन थाउजेंड लाइक। आप लाइक वीडियो को थोड़ा सा कम करते हैं, मुझे अभी पता चला है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। इससे क्या होता है ना, हम लोग का जो ग्रोथ होता है चैनल का वो अच्छे से इंप्रूव होता है और सही कंटेंट लोगों के पास जाता है। सो मुझे भी मोटिवेशन मिलती है कि हाँ आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब चैनल को कर रहे हैं। वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी सुझाव है, कोई भी सजेशन है, डेफिनेटली आप मुझे कमेंट करके बताइए, आपको पर्सनली मैं वहाँ पर रिप्लाई करने वाला हूँ। और स्टॉप लॉस के साथ Trading कीजिए, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट रखिए और स्ट्रैटेजी के साथ Trading करेंगे तो डेफिनेटली आप Trading से बहुत अच्छा पैसा बनाने वाले हैं। और Telegram अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, गोल्ड Telegram, सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अकाउंट ओपन कराइए, लाइफ टाइम की एक्सेस मिलेगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much guys, bye bye.